दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार हर महीने कृष्ण पक्ष के 14वें दिन यानी चतुर्दशी तिथि के दिन मासिक शिवरात्रि के रूप में मनाते हैं। शास्त्रों में इस व्रत का विशेष महत्व बताया गया है और सावन में पड़ने वाली इस शिवरात्रि का फल महाशिवरात्रि जितना मिलता है। मान्यता है कि चतुर्मास में भगवान शिव पृथ्वी का भ्रमण करते हैं और उनके कष्टों को दूर करके अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। साल 2021 में मासिक शिवरात्रि 6 अगस्त की है। बता दें कि इस दिन भगवान शिव की विशेष पूजा 4 पहर में की जाती है। कहते हैं कि 4 पहर पूजा से भगवान शिव जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। तो आइए आगे आपको बता दें मासिक शिवरात्रि का शुभ मुहूर्त। इस बार सावन शिवरात्रि पर चतुर्दशी तिथि का आरंभ शुक्रवार शाम को 6:28 पर हो रहा है। इसका समापन अगले दिन 7 अगस्त दिन शनिवार को शाम 7:11 पर होगा। व्रत 6 अगस्त शुक्रवार को रखा जाएगा। शिवरात्रि पूजा अवधि केवल 43 मिनट तक, यानी निश्चित काल पूजा का समय देर रात 12:06 से देर रात 12:48 तक है। शिवरात्रि व्रत पारण समय शनिवार 7 अगस्त की सुबह 5:46 से दोपहर 3:45 तक। बता दें कि सावन में आने वाली मासिक शिवरात्रि का महत्व शिवरात्रि के महत्व से कम नहीं है। इस शिवरात्रि पर विधि पूर्वक भगवान शिव की पूजा करने से जीवन में शुभ फल प्राप्त होते हैं। इसके अलावा मासिक शिवरात्रि का व्रत करने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। इस व्रत में व्यक्ति को अपने अवगुणों का त्याग करना होता है। शिव ही सत्य है, इसलिए इस दिन पूजा पाठ से व्यक्ति बुराई, लालच और गलत कामों से दूर रहता है और भक्तों की सारी मनोकामनाएं अवश्य ही पूरी करते हैं। इस दिन सुबह स्नान करने के बाद भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश, कार्तिकेय और नंदी की पूजा जरूर करनी चाहिए। इस दिन भोलेनाथ का अभिषेक करने से विशेष फल प्राप्त होता है। अभिषेक के दौरान भगवान शिव की प्रिय चीजों का भोग लगाएं और शिव चालीसा और शिव मंत्रों का जाप करना चाहिए। मासिक शिवरात्रि को शिव और शक्ति के रूप में देखा जाता है। ये दिन स्वयं की इंद्रियों को नियंत्रित करने के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। इस व्रत को शिव की शक्ति के लिए सबसे प्रभावशाली माना गया है। इस दिन के बारे में कहा जाता है कि जिन कन्याओं को वर प्राप्ति में बाधा आ रही है, उनके लिए ये व्रत बहुत ही श्रेष्ठ माना गया है। इस व्रत को करने से दाम्पत्य जीवन में आने वाली बाधाएं भी दूर होती हैं। शिव पुराण के अनुसार ये व्रत मनोकामना पूर्ण करने वाला माना गया है। बता दें कि इस व्रत को महिला और पुरुष दोनों ही रख सकते हैं। kundli tv डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।